कि नमस्कार स्वागत है आपका कभीर नीज पर मैं हूँ चिति अंदर कमल स्वारो सो कहूंगा जरा एक बार यह दिखा दें क्या लिखा हुआ है चानपुर में आप भी चौक जाते होंगे न आर्ट गैलरी का नाम सुनके कि आर्ट गैलरी को में आपको यहां देखने को मिलेगा कितना का गैलरी को मिलेगा कितनाstellung क्रेक्छिविशन हर ग्येशन गहा था स्री विनोत पांडे जी की दौरम साथ जन्वरी से ये शुरुवात हुई थी सारटी गैटनली के एक्जिबिशन की और आज उसका अंतिम दिन है मतलब नौ तारीक है आज आज उसका अंतिम दिन है आप सौरसकोंगे जला दुखों मारके दिखा देते हैं कि सारे कगलाकारों ने यहां पर खुबसूरत प्रेंटिंगों को उके रहा है अपने मन की भावनाओं के अपने विचारों को उन्हों ने इन प्रेंटिंग्स के माध्यम से हमें प्रदर्शित करने की कोशिश करी है बहुत ही भाउ विवोर और उतकष्ड पेंटिंग के नजार रहा हैं यहाँ पे और अंदर प्रिवेश्ट करते हैं तो देखते हैं लगबग पतचित्रकारी की जितनी विधा हैं इतनी तरीके हैं उस तरीकों को यहां पर printing कलाकरों अपने तरीके से सुख की रहा है। आप देख सकते हैं यह वीना जी की है और ऐसे बहुत से कलाकार हैं जिनों ने अपने temporary printing क्र MV कर्ञेट किया है तो अग्ति वह से लोग और काफी लोग देखने के लिए भी लगातार यहां पर आते हैं तो आप सारी पींटिंग से यहां आर्ट गैलरी का संचालन जो किया जाता है वो प्रोफेसर अचूचर अब् dalej का प्रदर्शन करने कहां एक माध्या मिलता है क्योंकि अक्सार बड़े शहर जैसे डेली हो गए मुंबई हो गए यह पेंटिंग इसके लिए जाने जाते हैं लेकिन कानपूल में भी इतनी अच्छे-च्छे कलाकारों की पेंटिंग से लगती है आप देख सकते हैं तो पहले तो कुछ कलाकारों स किस तरीके से प्रदर्शित करता है साथ माफिश चाहता हूं अभी आर्टिस्ट इनी है तो आपकी कुछ अलग आगे हैं उतकरश की भी है इनकी भी है आपकी भी है चीट ठीक है यहां से स्टाट करते हैं आर्ट के गैलरी में मैं यह कुछ नया देखा था तो एक्दम लोग इसकुल्प्चर मीडियम में एफ़र्ट नहीं डालते हैं क्योंकि थोड़ा सा टाइम टेकिंग और थोड़ा हैवी मटेरियल होता है तो इसको कट करना और वाड़ा लंबा प्रोसेस होता है तो अभी हम बेसिकली मैंने ब्लैक इस मार्बल में काम किया है यह इस दिस तारी स्टील की है यह ब्लैक मार्बल है उनको असेंबल करके एक फाम ली रिप्रेजन करी है जैसे कि फैमिली में डिफरेंट टाइपस शेड्स होते हैं लोगों के नीचर के एंट तो उनको साथ में किस तरीके से हम असेंबल करके यूज करते है तो वो मेरा स्कुल्चर प मैं नेम इस अभिने प्रकास सेंग बहुत अच्छी है बहुत सुन्दर है तो बड़ा अच्छा लगा आपसे मिलके कि कानपुर में इस तरीके की प्रतिवाय है तो और भी मेरे स्कल्चर आपको देखने को मिलेंगे आपकी पुरा देखने हैं कि आपके हाँ पर जैटीक कुछ अपने तरीके से इन्हों ने किया हुआ है और देखते हैं चले आपकी पेंटिंग है कहां पर यह हैं गुड नेम मैं इस गुर्जीत सिंग मैं सच बता हूं तो मैंने समझ भा रहा हूं आप प्लीज इसको एक्स्पें करें क्या बराने के कोशिश करी है क्या दिखान यह पेंटिंग को मैंने टाइटल लिया है डिश्टर्ब रामनी इसका मतलब यह है कि जब इसमें इसले जोड़ा क्योंकि जो पांच लोग है एक ही फैमिली के हैं और इन में आपस में जब विचार किसी फैमिली में नहीं मिलते हैं तो इसमें डिस्टर्बंस आने लगता ह तो इसमे वही है सब रहे सबखे है, सबके दिचात सब के मिलेगे, तब वहצं़ी है तो ये गुछनी क्या कारी तो, एला है, मैंने इसको रहल कर दिखा और ये मैंने ब्लू कलर से दिखा आए, जो सबसे ब्लू है यह सबसे यो यह सोच रहहे है और इसके भाद बडम की मैं किुछ रहे है ही माशि nerv 7 कि यह बनाते हैं तो फॉर्ट्स से खोज पर की किस तार है सुर्ट्स को झाल प्ञार अपन कि अभी कालर yukya रोल होता है क्यों अघ्ड़र कालर यह रिप्रेज्ट कर था है ऐसा होता है और अपने बॉड़ी पॉस्चर से डिस्क्राइब करेंगे अपने आपको कि यह क्या कहना चाहरे है तो आप इस तरह के से बूल रहे हैं तो जोलिस का इस ग्रीन और ब्लैक और मिक्स करके बनता है यह यह क्या हो यह जोलो और रह बलैक और सबद तो थोड़ा इस हमें एफएक्टा अपने जोलब यह कूले सबस्ट इस जोलिस को जीन डिंध उर् इन खान दिखना में सकतला है ब्लू कलर पूल कलर में आता है, रेड कलर वाम कलर में आता है, जिसमें लाल की मातर होती है, वो हॉट कलर होते हैं, वो हॉट कलर होते हैं, जिनने ब्लू की थोड़ी मातर होती है, वो कूल कलर होते हैं, इसका मैं दिखाना चाहता था कि ये को सोच रहा है, अब को सोचने को ह तो कुछ ना सोचते हुए मैंने इसको एक औरेंजिश पेंट कर दिया बहुत अच्छा लगा गुर्जी दी बहुत अच्छा लगा इस तरह से आप लोग जो सोचते हैं उकेरते हैं ना अपने विचारों को अधबुद रहता है बिना कहें भी सब कुछ कह जाते हैं आप अगल को हें वहाले जैसे दिखाने की कोशिश करी है यह सर के अमने इसमें गॉल्डन मांटैन इसका थीम हम ने इसमें पूरा ब्लैक क्या बहुत सारी पिंडिकर आपने देखी होंगी जैसे कि अलग अज़ए हैं हम इसमें बाइस माले इसमें ब्लैक बादैने हैं एक चार चोड़ देते हैं सर का कुछ भी कहना बहुत ज़्यादा हो जाता है कम बहुत गहरी बात बोलते हैं जी तो वह ही है कि दो कलर लगा कि हमने पेंटिंग को खतम कर रहा है डिखाना डिखाना और से बाहर दिखाने और केकला माउंटेंड 003 e'll have more बहुत सुन्दर है थेंको और और भी कोई आपकी पेंटिंग है आपकी पेंटिंग है मैं कौन से पेंटिंग है आपकी यह एफ्ट्रक रहे है तो पना क्या है यह नेचर से ही रिलेटेट है जैसे नेचर बहुत सारे रंग चेंज होते हैं और उसी को दिखाने का एपस्ट्रेक फॉर्म में कोशिश की है मैंने अलग अलग मतलब एपस्ट्रक फॉर्म के ही टेक्स्चर देते हुए अलग विधा में है का नेचर की कलर को कोई एबस्टेक फॉर्म में दिखाने कोशिश की है थोड़ा सा सर से भी प्रोसाहन मिलता ही है और फिर अपना भी करने के और अपने कलर्स व गयरा सब यूज करके इसको मुंबई का जूस्लम मेरिया मुझे बड़ा अट्रेक करता है तो उसी को बनाने की कुशिश की एपस्टेक फॉर्म में है वह भागए अपस्टेक हाला कि मुझे कम संबज में आते लेकिन है बहुत खूश्ळता है अरस अर ये विनावस्थी जी ने कुछ जो इसको कर रहा है लेकिन अभी है नहीं हम लोगों के साथ तो यह उतकर्श है पिछली बार याद होगा अगर तो इन्होंने कवीर को के रहा था बहुत ही अच्छा कवीर दास जी को अपने स्क्विर साहब को अपने अपने कापने लोगो तो पाटिसिपेशन नहीं हो पाया अगली बाट राए करेंगे तो चलिए कोई बात नहीं उतकर यह यह पेंटिंग लेकिन इन्होंने भी कुछ पुछ पुछ आपकी ना क्या बनाने के कोशिश के निया है यह मैंने मेरा टॉपिक इल्यूजिन है टॉपिक इल्यूजिन मैंने मना जी निया है कि अपनी पेंटिंग में यह मोजाल दिखाया है जैसे हाँ उसकी मोजाल की वज़े से यह दो लोगों में जो डिफरेंस वाजाता है ना जैसे हम कोई चीज अची लग रहे हैं उसके तरफ दे क्या कर्शित हो जाते हैं जो हम उस प्रिंटिंग की वैसी थीक दो सिरीज बनाई है तो इसके नेग्टिविटी और पॉजिटिविटी को मैंने दिखाया है जैसे हाँ जी हाँ और उसमें कलर भी मैंने बहुत डल दिखाया है अब साथ कलर है वो व्यूक और यह जैसे रेड इसका विरोधी कलर क्रीन है तो औ प्राइटनेस की तरह बड़ा पॉजिटिविटी की और बड़ा है इसी की तरह मैंने इसमें फ्लार बनाए हुए और इसको पुश्व के जो पराग कन होते ना उससे निकलता दिखाया उसके रिदय में काटे दिखाया है तो यह नहा जी थी तो दीकिए उसी कड़ी में हम आ गया है THIS पींटिंग के पास और इन प्रेंटिंग के जो कलाकार है यह बैस तरह किया ना शंदीप चलिए और पहले तो यह बता देए यह कौंसा आर्ट का कौंसा अर्ट है क्या क्या कह सकते हैं कौन सी विधी है यहाँ जो टैक्निक है फो हमने गोर्ड आर्टी है गोंड तो वो इस तरह की आर्ट करते हैं। विशेष्टा यह कि वो पेड़ में बहुत विश्वास करते हैं। जैसे किसी तरह से मद्यप्रदेश की वर्ली टैब है तो वो लैंड में बिलीव करती है। वर्ली का मीनिंग होता है लैंड, लैंड से रिलेटेड है, वो पेड में बिलीव करती है, जो कुछ भी बनाते हैं उसमें पेड निकल गया आता है, यहां भी हिरन कह लीजे, बनाई जिसकी सींगों को उनने पेड का फॉर्म दे दिया, यहां एक सीरीज है, जिसमें human life को हैं, उसकी life में कुछ अपने friends होते हैं, अपनी colors होते हैं, उसकी life जब आगी बढ़ती है, उसके जैसा ही एक और friend एड हो जाता है, इसकी life में, पेर बन जाता है, साइकल, हाँ, male या female या किसी भी तरह गा, दो male भी हो सकते है, दो female भी हो सकते हैं, एक family form होती है, अगर male female नहीं तो एक family form होगी, और एक new, इसको दिखने होती है, एक family form होती है, एक नया character एड होता है family में, और यह life का cycle है, वह आगे बढ़ता है, इस लाइफ साइकल में पत्यां बुर्ष तरह की है अपनी तरह की आ अपनी लाइफ है अपनी तरह की पत्यां दिखा दी जैसे ही उसकी लाइफ एक सेकंड परसन इन्वाल्व होता है उसमें चेंज आते हैं हो सकता है यह पतिया इसकी रही हो इस करेक्टर की रही हो उसके रंग उसमें एड हो गए उसके फॉर्म्स उसमें एड हो गए ठीक है फिल चेंज आता है तीसरा करेक्टर एड होता है उसकी लाइफ में फिर से चेंज होता है लाइ नहीं, branches base वही है, सब में वही हैं, पत्तियों में चेंज आ रहा है. यहां पे जो division होता है, family में, या एक बच्चा family से अलग होता है, उसके अपने कलर्स आ जाते हैं, अपनी तरह की पत्तियां है. ठीक है अपनी लाइफ का अपना स्टाइल है जीने का ये दूनों अपने उसी बेस के साथ रूट के साथ जुड़े हुए हैं उसमें चेंजस क्योंकि हैं अपनी फॉर्ट प्रोसेस है वो अलग होता है अपनी फैमली से किसी भी आपकी महीर है नहीं ऐसा कुछ नहीं है हम सब कुछ गटना ऐसी होती है जो कुछ एक पढ़ियुत कर यह नहीं कर पाते हैं तो किसी तरह से इक्सपरस करते हैं वो चीजें हैं पेशे से टीचर भी हैं डिजाइनर भी हैं निफ्ट से मैंने बैचलर किया हुगा है डिजाइनिंग में अमास्टर्स ब्राइंगं और अभी NIFT NID और IIT का एक एक एक्जाम होता है, तो कॉम्टीटिव एक्जाम से निशनल लेवल, उनके लिए बच्चों को क्वेर कर आते हैं, हमारे स्टूडेंस नहीं हैं, यहां पर जसार से बात कर रहे हैं, यह सारे हमारे स्टूडेंस हैं, और एक्जबिशन देखने आ थैंक यू सो मच, आप मिहनत बहुत करते हैं, लगतार स्टूडेंस करते चले आ रहे हैं, हम लोग 67 से लगे हुए हैं, कानपूर में, कला के प्रती केतना जाग रहे हो, संदर बहुत जाग रहे हो, पर हुआ नहीं बच्चों सा, पूछना है आप से, कि मैंने देखा है कि आप अकेले जूज रहे हैं, कानपूर के अंदर गैलरियां है नहीं, आप ही की गैलरी है कि इसके बाद किसी कोई गैलरी नहीं है, यह जो बिचारी पिंटर है, आर्टिस्ट है, इनको तो कहीं कोई जरिया ही नहीं है, किसी तरीके, एक तो पहला इनको प्रदर्शित करने क किस्टा है हम पेंटर यहां कौन है अर्टिस कौन है कोई नहीं आप टीचर है आप टीचर थे बस एक एक कॉलेज में इस वीजिए लेविल टक है पर आपको नहीं लगता वो लो कुई करते हो ऑफ जो आया यह कोई नहीं आता हुआ कभी कोई डिस्पुटेंट भी नहीं देखें 16 कालेज में से कोई ना तो टीचर आता है ना वो इनके कोई स्ट्रूइंट आते हैं अब इसका क्या कारण है यह तो वहीं बजा सकते हैं ना वह बच्चों को इंकरेज करते हैं कि जाओ देख किया ना उनको बताते हैं कोई अप आर्ट की आर्ट के तीचर होना तो असान है पर आर्ट के तीचर होना तो आसान है पर आटिस होना मुश्किल है जोकिंग वक्ता है और पिर कानपूर जीते शहर में आर्ट के जरीए आप अर्णिंग नहीं कर सकते हैं आपको टीचिंग करनी पड़ेगी तो यहां कोई ना सेल है ना कोई ऐसा पैटरन है जो कला को आरकी हो देखता हो खरीदता हो ऐसा कुछ नहीं पैसा है कानपूर में पर अब क्या बदाया इंट्रेस्ट भी नहीं है और इंट्रेस्ट भी नहीं है और इनको खरीदने की कुछ भी यहां पर बड़ी बाते होती है यह कमेटी बन रही है यह बनेगा वो बनेगा कुछ तो बनता नहीं है और जो लोग कमेटी सर्वे सर्वा हैं वो कभी तो गैलरी में दिखते नहीं ह कि वो खुद पले देखें आके तब हम जनता से गए हम जनता को साधारन लोगों को क्यों दोश्टे हैं जो कला से जुड़े लोग हैं जब वही नहीं आते हैं तो हम जनता क्यों करें अरे इतने सालों से कर रहे हैं भी किसी भी एक्जिबिशन में तो दिखाई दे हैं कहीं न वर्तमान में सरकार चल रहे हैं चीख चीख के बोलते हैं हम आर्ट इंटल्चर को बढ़ावा देंगे कलाकारों को बढ़ावा देंगे जैसे पदम श्री हो जाएंगे और पदम भूर्षण में लोग इंक्लूड कर रहे हैं तो यहां पर बिल्कुल बीच बैटे सिटी में है आप बहुत दूर नहीं है कि इसके बाद भी कि लोग कभी इंट्रेस्ट नहीं लेते नेता नहीं लेते या को पता नहीं होता है कि इस संस्कुति को बढ़ाना चाहिए है हाँ हमारे जो राज्य में कला नीत कोई है नहीं ललित कला अकैडमी तो एक पॉलिटिकल समझ यह दूर यह को परते रहते हैं वो उसको हम पूरे स्टेट का जिम्हिदार नहीं मनते हैं उनकी एक्टिविटी से लखना है ज्यादे बनाराज तक्सी बोगर वह कहां दूर गाहनों में रहता च। यह क्या कर रहा है उनको उससे कभी शरुर नहीं हुआ कर नहीं है क्ष्वे, यहां परा डैरिक्टरी टवार्ट जैसे हमारे एंडिस्टी है वह सारे कला की है मुणिटर करते हैं यह इतने स्कूल में कला को खटम कर दिया गया कला पड़ाई नहीं जाती अब ऐसे तो पी आर्टिस्टिक खटम हो जाएंगे पी कानपूर के अंदर में जिनको रुची है वो यहां है देखिए उत्तर भारत में कला का कोई स्कोब है नहीं और यह बड़ा जोकिंग काम है कोई कल कार बनना है कला से अर्णी करनी तो दिल्ली बंबाई जाएंगे यहां नहीं बिखता कोई जबकि यह बेंटिंग्स मेरे ख्याल से हजारों की हैं लेकिन आप हम तो कहते हैं कि उनको फ्री देदो तो भी नहीं प्री क्या ले जाएंगे कुड़े बड़ी मिलेगी दूसरे एक एहन सवाल है जब आपने गैल्डी की शुरुआत किया भी और एक्जिबिशन की शुरुआत की तो आपने डियम तानपूर को कमिस्टर को कभी न्योता दिया हम देखिए हम दो चीड़ों से परेज़ करते हैं बिरुक्रेशी और नेतल हो यह दोलों को नहीं बुलाते ह हमारे हां जितने भी लोग आते हैं वो क्रिटिव लोग आते हैं सही इतिकार हो मिजिक हो आर्टिस्ट हो अमिनी लोगों को बुलाते हैं बहुत देखिए हम अपने समाज के लोगों को सम्मान नहीं देंगे तो यह जो भीरोक्रेसी है नेता हमको क्यों सम्मान देगी तो हम हम अपने खलागारों को क्यों नहीं सम्मान करें कोई नहीं करता है और यह लोग क्या गरते हैं देखेंगे इतने सालों से हम लग कर रहे हैं कितने बन जाएगे सब होया सब कर गया जी भी हो गया होगे उसके आज खतम वह आया हमारा एक संकृतिक के चलता था बालने को इस पर कल्चर बहुत सारी गत्विजिया हम लोग करते थे अधिकाही आया उन्होंने तोड़ने को कह दिया तो हम लोग इन अपील करी तो पी एंड कॉल पीजिये चले गए करके अब हम लोग उनके पास गए उनका दिए गनेता तो ऐसे करते ही रहते हैं और आडर तो आएगा हम कभी तो करेंगे लगनों से आडर बिजबाई है कहां आता है मुगदमा करना पुड़ा है मुष्टे बेचल लाए है काहनपुर के अंदर में दु आर्ट को पे अच्छी समझते हैं कि आर्ट कोई पढ़ने की चीज़ा है मीडिय में कोई कब्रेश नहीं होता जो मीडिया है मारा वो हमारा सपोर्ट नहीं करता अगर आपको प्रमोशन मेले साथ है अगर हम कोई एक्टिविटी कर रहे हैं तो समाज के लोग कैसे पता चले ईडिली डेरी में धिली दिली बंभए में जितने तीन जो चल लेह हैं का फूरình जहां पर नहीं है है ना पहली बत तो शुने पर काणनपूर में उतने मीडिया पुर्ट मेडिया जो मेडिया पता नाम के खीचीज नहीं को संबाद गाग की देने वह फोक्षर अबत को समि नो लोग कभी पुराने दो लिखाने नहीं अडिक्षा न्हीं करेंगे। लोग कभी पुराने दो आपके लिखते हैं। तो आर्ट केटिक मी होगा, तो समाज को कैसे पता ज़े लेगा, क्या एक आच्छा हो रहा है, खराब हो रहा है, क्यासा बुरा है खुछ तो लिखो, कुछ भी नहीं है कितने जिलो से या कितने राज्जों से लोग यहां पर आएक पर आगए लोगा का मीडिया और सेल का क्या है हम करें के दीके इ Muss Hij then होई गार कि कुछ मीडिया का है कभी स्चप कि रखिया को थे लुफ जापते नहीं कि ने स्टाइंशली नुइक कॉय और हिंद्योऊ है हिंदू अखवारा इनके फ्राइडे काला होता है फ्राइडे का पूरा फेश कला उसे लोग कला कर छापते हैं तो ऐसा तो यहां कुछ होता नहीं तो उचारे बैट जाते हैं इतनी दूर खर्टा करके आएंगे यहां करेंगे हम जब कि उनसे करते हैं हम गैल जी कोई किरार चाहिए आप करिए तो आकर आएंगे कम से कर आएंगे अपने सोफिल मीडिया भी डालेंगे वह कह रहे हैं कुछ लोग कह रहेंगे नहीं हम करेंगे अब देखिए कब आता हैं अंतिक समान सारा आप से कि कैसे यहां पर बढ़ावा मिल सकता है और यह जो आर्टिस्ट है इ चीशन से लिए आए आप के बारे में रोजन नहीं किया जाएगा डिग्री कालेज के डीर्ळ ऊत्रमॉट नहीं करेंगे इंटर्मियर्द कलेज के बासे अंतिक सम्झे सब्सक्राइगे मिल दर्श पुर गा小, के गभार को अपन रीज़ों नहीं करो और इंग्री का पढ़ाता है तो जब तक वहां से नहीं शुरू होगा कुछ इसकूल जैसे हमारे हाँ कुछ पब्लिक स्कूल है जिसमें हर बार उनके बच्चे भेजे आते हैं उनका इंटरेस्ट लेता है अब नाम नहीं ले सकते हैं पाँ अनका अनका मरेजिदमें भेजते हैं सब सकते हैं उनका यह dużo फिर उनको लगता है यह होटी इनी देह दूसरे सकोल हैं उनके आर्ट ता कहां? ले जाकर तो कहां से आईगी कैसे कोई समझेगा कि आर्ट भी कोई विश्य है पढ़ा जाता है आर्ट को क्या समझे जाता है कि कोई चित्र देख के बना लेना होई आर्ट है उनको यह नहीं मालूँ बच्चा आर्ट से अपने को एक्स्प्रेस करना सीखता है सुसाइटी में अपने को एड़्जेस्ट करना सीखता है जो प्योर आर्ट है वो बच्चों की आर्ट है बच्चा जब कोई चीज बनाता है हम लोग करते हैं क्या लकीर की चड़ा है यह करना हमको लकीर हैं लग रही है लेकिन उसको उसको पूरी दुनिया दिखते हैं पूर हुआँ तो हम उसको कैसे जम्झेंगे अगली गैलरी आर्ट यह एक्चिविशन कवर लेंगे अगली यह फेबरी की फस्ट की में होगा इस वीश में अगर कोई करेगा इंडिविज तो कर लेगा और रनी तो पेडर्य में हमारे दो अन्यवर एक्डिविशन होती है एक तो अगरी बसंत में होने वाली है और हम यहाँ पर है नवाब गंज में गुरुकुल आजाद नगर में है और गुरुकुल एकेडमी में है जहाँ पर यहाँ पर बहुत प्रदर्शनी का आजन किया गया है प्रफेसर अफेंद्र विद्धी जी द्वारा उन्हीं के अनित में यह सारी चीज़े चल रहे हैं अगली बसंत में होगी और पिछला आपको मैंने पहले भी दिखा रखा है कजी सावन में यह हमेशा लगता है तो ऐसे ही अन्होनहार चित्रकारों से मिलने के लिए और और भी कई प्रफ़ाओं से मिलाने के लिए ऐसे हम आपको मिलाते रहेंगे दिखाते रहेंगे तब तक जुड़े रहे कावीद में उसके साथ नमस्कार